हाई गाइज this is day five of 30 days challenge हेलस्टराइल औरतम उसे प्रोडक्त आज मैं आगे हूं वहाँ मझदार साठ टी आईवाई सेव करने तो आजख बहुत ही योनिवने माला है क्योंकि आज मैं एक बनाने चारी हूं वन पीस-ब्रेश पहुत ही जादा बनके आया है तो यह है मम्मी का नाइटी इसको मैंने विए करके रखा है तो देख सकते हैं आप लोग कुछ इस तरह कहा है यह नाइटी काफी लूज है तो अभी तो यह वैसा बहुत ज्यादा खुबसूरा तो लग नहीं रहा है बट मैं इसे बनाने वाले हूं बहुत ही कुबसूरा सब्रेस जो कि बहुत ही कम समय में बन जाता है और बहुत ही सिंपल है और इसके लिए जादा कुछ चाहिए भी नहीं बस ही लास्टिका यूज तो लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा और आप जाके प्लेलिस में चेक ओड कर सकते हैं तो वीडियो स्टाइए So guys, आज का वीडियो ब्राउन में बनाने वाली वही सारा आपको प्रोसरस दिखाने वाली कैसे स्टिचिशिंग करना है कैसे कटिंग कर जलो आटो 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 ब्रॉन प्लीज देखे आराम से मस्ता पेपर कट करना स्टार करती है बैट के जाटो प्लीज यहांपे मैंने नाइटी को विचा दिया है इसका मैं पहले नेक कट करूंगे यहांपे बहुत सारा कप्रा चुटेदा मेरा कर जागा इसका नहीं से पहले मैं इसको डिटैच करने वाली हूँ तो गैस मैंने यह चुनवाला पार्ट निका लिया काफी ज्यादा कप्रा है मैं सबसे पहले इसको स्ट्रेट करने वाली हूँ इस कॉर्णर से लास्ट अब गैस देख सकते अगेन ब्रॉन आ गई है मुझे डिस्टरब करने तो गैस यहांपे मैंने नेको कट करके अच्छे से आइरन कर लिया है अब मैं यहांपे कटिंग स्टार्ट कर लिया हूँ तो इसके लिए सबसे पहले मैं लेने वाली हूँ अपना कोई भी फिटिंग सूट आप ले लीजे और उसको बीच में रख करके और उसके एकॉर्डिंग आप अपना इसको यहां पर इसको यहां पर स्लाइकली थोड़ा सा तो इसको इसको इस तरह से तिर्शा कट करने वाली हूँ तो गाइज यह हमलों का कटिंग हो चुका है अब हमलों को कह करना है स्टिचिंग में सबसे पहले जो यह आप देख सकते हो यह उपर का पाठ होने वाला है इसमें आपको इलास्टिक लगाती इस तरह से फोल कर लेना है दोनों साइड आएँगे यह पिछे दोनों फ्रांट और बैक दोनों साइड सो मैं आपको यहां पर इलास्टिक लगा करके दिखाती हूँ तो यहां पे मैं करीब इतना मोटा दो इंच के करीब मैं कट कर लूँगी इस तरह से मैंने एक बना लिया है तो यह दो हो गया इससे मैं कंधार सोल्डर बनाने वाली हूं काफी क्यूट सा बनने वाला है तो इसको कह करना है यह मैंने यहां पे लास्टिक लगा लिया है उपर नेक पे जैसा कि मैंने आप लोग बताया था बहुत चुड़ट नहीं डालना है कुछ इतना यह इतना है तरह से इसको पाइपिंग देना है फॉर्स्ट पहले आप लोग को इस तरह से एक स्टिच लगा लेना है और जो टोक हैं इसको फोल्ड करके इस तरह से पाइपिंग बनाना है यह कुछ इस तरह से बनेगा और यह हम लोगों का उपर का हो जाएगा इस वी और यह पीछे से अटाच हो जाएगा तो कैसे करना है वह मैं आप लोको करके दिखाते हैं अब बारी है यह साइड में स्टिच करने का साइड जोना साइड से मैं स्टिच कर लूगे और इसके पाद हम लोग स्लिप पर काम करेंगे तो पहले से स्टिच करके मैं आप लोको दिखाते हूं तो गाइस देख सकते आप लोग इस तरह से मैंने पुरा स्टिच कर लिया है अब इसमें मैं बाजू लगाने वाली हो भी बहुत जादा स्टालिस्ट एंड यूनिक होने वाला है तो यह जो साइट से मैंने कप्रा निकाला था उसका यूस करने वाली हूँ मेरे पास बहुत साइड दोनों साइड एल यह अटाइच होगा यहां पर कुछ इस तरह से यह रहेगा जो हम लोग का बाह पे आता है उस तरह का बहुत ही क्यूट सा बनके रहे होगा तो चलिए बाजू का भी ब्लोज स्टाट कर तो गाइस बाजू का कटिंग करने के लिए मैंने कप्रा ल कर लोगी कि इस तरह से कुछ हमारा बाजू बंगे रहे हैं दो देख सकते हैं आप लोग पजिए बटायाए gray पहली हमारी हिं मैं दोनों साइक लगाने माली हूं तो चलिह पहले मैं लगाला यह बज़ब तो फञेकは पहले में दिखाती हूं उसके बाद में आप लोगको दिखाते हूं फाइनल लूप पाजू के साथ so guys this is the final look कैसा लग रहा है आप लोग प्लिस बताइए and मैं इसे वेर करके आप लोग को दिखाती हूँ काफी क्यूट सा मुझे लग रहा है and काफी क्यूट बन के भिया है so जलिसे से वेर करके मैं दिखाती हूँ आप लोग को this is the final look कैसा लगा आप लोग को आप लोग आप लोग को I know की बहुत ज्यादा द पसंदा आप लोग को बहुत जादा यूट लगाओ है बहुत प्यारा आप लोग को भी भी कश्ट रेडि हूआ है I hope का आप लोग को भी बहुत ज्यादा पसंदा है तो ऐसे और भी DIY में लेके आने वाली हो 30 देज तक so stay tuned and वीडियो में सब्सक्राइब कीज़ेगा family friend की साथ सेयर कीज़ेगा में चैनल को सब्सक्राइब कर लीज़ेगा तो मिलते हैं हम लोग next video में जो की होने माला है day 6 उसमें में बहुत ही जादा क्यूट चा DIY करने वाली हूँ so stay tuned and please subscribe comment में hashtag outfit from yours product जरू लिखेगा कीज़ेगा कीज़े में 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 बहुत थमांकेदा वीडियो लाने वाली हूँ so stay tuned bye bye